बोल दी।
शादी के बाद जो एक संबंध होता है कि आप लोगों में बना कभी?
नहीं, कभी नहीं।
नहीं बना।
शाम तक वो अपना साथ में सुला के रखी, रात भर सुला के रखी एकदम।
अच्छा। हम्म
पंचायत में हम खुल के सामने बोल दिए, जो अगर दी हम नपुंसक है तो अपना बेटी को यहाँ बुलाए, हम यहीं पे मारदंगी साबित कर देते हैं।
हम यही सब
नहीं, मेरे को खोल के चेक किया था वहाँ पे, खोल के चेक किया था।
खोल के चेक किया था आपको? इतनी सर
तीन है उसका, तीन ठो भाभी है, तीन भाभी मेरे को खोल के चेक किया था।
अच्छा।
हम तो अगर दी नपुंसक है तो हम अब सबका सामने में पैंट खोल के दिखा सकते हैं, इतना अंदर मेरा है अंदर।
सारे गाँव के अंदर में हमको कहानी फैला हुआ है जो बोल रहा है आपका बेटा नपुंसक है।
बताइए, जब ने है कि उसके परिवार वाले से आपको धमकी भी मिला है?
हाँ, मेरे को धमकी दिया गया, अगर दी मेरे को एक लाख रुपया नहीं मिलेगा तो लड़का को घर से उठा के लेके चल जाएंगे।
घर से उठा, मतलब उसके बगल में आप सोए हैं, उसका एक लाख रुपया चार्ज हो गया।
सिर्फ एक लाख रुपया चार्ज हो गया।
अच्छा,
उसका लग रहा था मेरे को उसका जीजा से चक्कर चल रहा, उसका अपना जीजा से चक्कर चल रहा।
उसके अपने जीजा से उसका चक्कर चल रहा था। शादी के सात से आठ दिन होते हैं और उसके बाद एक ऐसी वाख्या हो जाती है जिसके बारे में बताते हुए शर्म आता है। लड़की शादी से सात आठ दिनों के बाद अपने पति से दूर हो जाती है और ऐसा गंदा आरोप लगाती है, कहती है कि मेरा पति नपुंसक है। अब इस चीज़ के बारे में क्या ही कहा जाए, जिनके साथ ये घटना हुई वो व्यक्ति पंकज कुमार अभी हमारे साथ मौजूद हैं। इनकी पत्नी इसको इसलिए छोड़ देती है कि कहती है कि ये नपुंसक है। अगर नपुंसक है तो इनकी जांच कर... अब सारी घटनाओं के बारे में हम इन्हीं से जानेंगे कि इनके ऊपर ये ऐसा आरोप लगाया गया है, ये कहाँ तक सही है या फिर लड़की किसी तरह का जालसाजी इनके साथ क्या कर रही है। कितने दिन पहले शादी हुआ था पंकज जी?
मेरा सात तारीख को शादी हुआ था।
सात तारीख को। ये जो सात तारीख बीता है, मुश्किल से कितना दिन हुआ होगा?
जी सर। आठ से नौ दिन।
आठ से नौ दिन हुआ होगा। और आठ से नौ दिन में ऐसा क्या हो गया जो आपके ऊपर ऐसा घिनौना आरोप लगा के चली गई कि आप नपुंसक हैं?
अब तो वही खुद ही, वो तो खुद ही जान सकती है हम कैसे नपुंसक है।
शर्माना नहीं है, खुल के बताइए।
मेरे अंदर सटा ही नहीं तो हम कैसे नपुंसक हो गए।
कितनी उम्र होगी आपकी?
मेरा इक्कीस साल होगा उम्र।
इक्कीस साल की उम्र के लड़के पे ऐसा घिनौना आरोप। शादी से पहले तो ये नहीं है कि जबरदस्ती पकड़ पकड़ के शादी करा दिया हो, सब अच्छा से हुआ होगा।
ऐसा कुछ नहीं है, एकदम।
अब जब शादी हुआ तो उसके बाद ऐसा क्या घटना होगी? आपसे कोई आपसी विवाद हुआ, बाता बाता बाती, कोई लड़ाई झगड़ा कुछ?
कुछ नहीं, लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं हुआ।
हम्म तो ये नपुंसक वाली बात कहाँ से उठ गई?
उठ गई वहीं से, जो हो सकता है उसका कोई चक्कर वक्कर हो, इसीलिए वो ऐसा बोल दी नपुंसक है।
अच्छा, उसका चक्कर हो इसलिए वो आपको नपुंसक ठहरा के आपको गलत बताना चाह रही है।
जी सर।
ये बात वो किसके सामने सबसे पहले बोली?
मेरे सामने नपुंसक बोली, मुंह पे बोल दी।
अच्छा, आपके सामने आपके मुंह पे बोल दी। शादी के बाद जो एक संबंध होता है कि आप लोगों में बना कभी?
नहीं, कभी नहीं।
नहीं बना।
जब मेरे को शरीर में अपना टच ही नहीं करने दिया तो कैसे बोल दिया नपुंसक है हम।
हम्म शरीर में टच भी नहीं करने दिया, कोई संबंध भी नहीं बना, फिर भी आपके ऊपर आरोप लगा दिया।
जी सर।
जिस दिन शादी होके आप आए घर, उस दिन किसी तरह का हल्ला गुल्ला आपस में हुआ, कोई लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं?
कुछ नहीं, कुछ नहीं।
सुबेरे से लेके शाम तक जब मेरा शादी हो गया हम लेके आए अपना बीबी को वहाँ से दो भाई अपना लेके आई थी।
हम्म। हम्म। अच्छा वो लड़की दो भाई को अपने साथ लेके आई थी।
दो भाई लेके आई थी साथ में।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो सुबेरे से शाम तक वो अपना साथ में सुला के रखी रात भर सुला के रखी एकदम।
अच्छा।
मेरा मम्मी उसको बोली खाना वाना खिला दिया मेरा मम्मी दोनों साला सबको।
हम्म। हम्म
तो बोली वहाँ जाके सो जाने के लिए।
हम्म।
तो बोल रहा है हाथ पकड़ के मम्मी मेरा खींच के लेके जा रही थी तो वो बोल रहा है मेरा भाई लोग को काहे भगा रहा है?
अच्छा भाई लोग को काहे भगा रहे हैं? मतलब आपको साथ में सोने तक नहीं दी।
नहीं दी।
एक दिन भी नहीं, आठ दिन, सात दिन में एक दिन भी नहीं।
एक दिन भी नहीं।
तो उसके बाद भी आरोप लगा दी।
उसके बाद भी आरोप लगा दिया।
आपकी कोई गलती?
कोई गलती नहीं।
कोई गलती नहीं। सुने हैं कि उसके परिवार वाले से आपको धमकी भी मिला है।
हाँ मेरे को धमकी दिया गया अगर दी मेरे को एक लाख रुपया नहीं मिलेगा तो लड़का को घर से उठा के लेके चल जाएँगे।
घर से उठा लेंगे।
घर से उठा लेंगे।
आरोप भी लगाए हैं और घर से भी उठा लेंगे।
घर से उठा लेंगे।
क्या दहेज वहेज दिया था वो पैसा वापस मांग रहा है?
कुछ नहीं दहेज वहेज कुछ नहीं दिया था मेरे हाँ जो मतलब उसके साथ में हम सोए तो चाहे सोए कुछ नहीं किए पर मैं अपना बेड पे जितना सोए ना उसी का लग रहा है मेरे को एक लाख रुपया चार्ज मांग रही है सिर्फ़।
अच्छा रंगदारी मांग रहा है एक तरह से कह ले तो। हम्म? हम्म। मतलब उसके बगल में आप सोए हैं उसका एक लाख रुपया चार्ज हो गया।
एक लाख रुपया चार्ज हो गया।
मतलब एक वैवाहिक जीवन में पति पत्नी के बीच जो संबंध बनता है ऐसा कुछ नहीं हुआ।
कुछ नहीं कुछ नहीं नहीं।
कुछ नहीं। एक भी दिन नहीं। और उसके बाद भी आप पे आरोप लग गया।
उसके बाद भी आरोप लगा दिया है मेरे ऊपर।
तो आप कहिए ना कि अगर आपके ऊपर ये आरोप लगाया है तो आपको ये चीज़ प्रूफ करने का एक बार मौका दे।
हम तो बोले जो वहाँ उसका घर पे पंचायत हुआ था पंचायत में हम खुल के सामने बोल दिए जो अगर दी हम नपुंसक है तो अपना बेटी को यहाँ बुलाए हम यहीं पे मारदंगी साबित कर देते हैं।
हम्म हम्म। हम यही सामने में मर्दानगी साबित कर देते हैं।
कर देते हम तो बोल दिया ऐसा पंचायत में।
आप आपके सामने में साबित कर देते हैं अगर आपकी बेटी को शक है तो।
हाँ सबको सबको हम बोल दिया पंचायत के सामने में इतना बड़ा बात बोल दिए हम।
मतलब बीच भरी सभा में आपने ये कह दिया कि अगर हम नपुंसक हैं अगर इसका आरोप सही है तो बुलाइए हम सामने में मर्दानगी साबित करके दिखा देते हैं।
जी सर हम ऐसा बोल दिए वहाँ पे।
उसके बाद भी उस लड़की को शर्म नाम की कोई चीज़ नहीं है।
कोई चीज़ नहीं है।
सुने हैं कि ये आप ये भी कहते हैं उनके परिवार वालों के सामने कि अगर हिम्मत है किसी में तो हमको चेक करके भी देख ले।
नहीं मेरे को खोल के चेक किया था वहाँ पे।
खोल के चेक किया था आपको?
खोल के चेक किया था।
इतनी शर्मसार करने वाली बात।
जी सर हमको खोल के चेक किया था वहाँ पर। ती, तीन है उसका तीन ठो भाभी है।
कौन किया था लड़की का? अच्छा।
तीन भाभी मेरे को खोल के चेक किया था उसका।
मतलब आज के समय में भी सब चीज़ हो रहा है आपको खोल के उसकी भाभी सब चेक की।
जी सर।
ये कितनी घटिया बात है पंकज जी।
आप वही
बोलते हुए भी शर्म आता होगा।
आप तो वही लोग जाने
पकड़िए पकड़िए। टूट जाएगा पकड़िए कि माता पिता के सामने उस बीच पंचायत में आप ये चीज़ बोल दिए तो लड़की का तो मुँह बन गया होगा अच्छा से।
वो लड़की वहाँ पे नहीं थी वहाँ पे पंचायत का जितना था मर्दावा लोग था।
हम्म। हम्म।
उसके सामने में हम बोल दिए।
क्या जवाब दिया उसके बाद जब कहें कि आओ सामने मर्दानगी दिखा देते हैं उसका बापू कोई जवाब दिया?
तो बोला लड़का पागल हो चुका है।
पागल हो चुका है।
हम्म।
और तुम्हारी बेटी ये आरोप लगा दी कि लड़का नपुंसक है तो पागल नहीं है।
नहीं है नहीं।
नहीं है ना?
अब क्या किया जाए, इनका टेस्ट कराया जाए। तुमको शर्म आती है? आजकल की लड़की होने के बाद उसके बाप भाई का सर शर्म से झुक गया होगा जो उनकी बेटी इस तरह का आरोप लगाती है शादी के बाद। क्या लगता है कि इसके पीछे भी कोई प्लानिंग लगती है, लड़की का कोई चक्कर अफेयर किसी से?
हो सकता है काहे कि शादी का पाँच दिन पहले ही उसका घर में झमेला हुआ चल रहा था।
हाँ। अच्छा,
उसका लग रहा था मेरे को उसका जीजा से चक्कर चल रहा।
उसके अपने जीजा से उसका चक्कर चल रहा था, इसी सब वजह से कैसे भी आपसे छुटकारा पाने के लिए आपके ऊपर ये इल्जाम लगा दी ना।
उसका अपना जीजा से चक्कर चल रहा। जी सर। हम्म।
अब आप पैसा वैसा मांग रही है, दीजिएगा एक लाख रुपया? कहाँ से दीजिएगा?
आप कहाँ से देंगे? हम गरीब आदमी कहाँ से देंगे?
अच्छा, आप करते क्या हैं?
हम जॉब करते हैं एक ठो कलकत्ता दुकान में।
मतलब प्राइवेट कंपनी उम्पनी कहीं काम करते, दुकान में?
जी कंपनी में नहीं, एक सिर्फ दुकान में।
बताइए, अब एक लाख दो लाख का डिमांड कर रहा है, कहाँ से दीजिएगा? कहते हैं दहेज भी नहीं लिए हैं, कर्जा लेके दीजिएगा।
हाँ। अब कहाँ से देंगे हम, वही तो बता रहे हैं।
डर और धमकी देती है कि केस उस कर देंगे ऐसा कुछ?
नहीं, धमकी उमकी अभी तक कुछ नहीं दिया, सिर्फ इतना ही बोला अगर एक लाख रुपया नहीं देगा तो लड़का को घर से उठा लेगा।
हम्म। लड़का को घर से उठा लेगा, मतलब सीधा सीधा कह लिया जाए तो आपको फंसाने का ये पूरा जाल बुना गया था लड़की के परिवार वालों के द्वारा।
घर से उठा लेगा। एकदम फंसाने का पूरा जाल बुना बुना चुका है मेरा तो।
अगर आप ये दावा ठोकना चाहें जो आपके ऊपर नपुंसक का आरोप लगा रहा है वो अगर
हम तो अगर दी नपुंसक हैं तो हम अब सबका सामने में पैंट खोल के दिखा सकते हैं, इतना अंदर मेरा है अंदर साबत
अब बताइए, ये सब सुनने के बाद भी वो लड़की को शर्म नहीं आ रहा है।
नहीं आ रहा। अब हम उसमें क्या बोल सकते हैं।
अब ना जाने आज के समय में ये युग इतना आगे बढ़ते जा रहा है और उस बीच में इस तरह की घटना देखने को मिलती है। जब आपको शादी विवाह नहीं करना है तो किसी लड़के की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कीजिए। आज इनके परिवार की इज्जत पे भी सवाल उठता होगा, गांव घर के लोग भी इनको सही से नहीं देखते होंगे। वो लड़की के हाँ,
हमको तो सही बात नहीं देखते हैं, कोई आदमी नहीं देखते हैं सही सही चक्कर से। हमारे सारे सारे गांव के अंदर में हमको कहानी फैला हुआ है जो बोल रहा है आपका बेटा नपुंसक
जबकि तो आपका कोई गलती नहीं है इसमें। बताइए, जबकि आपकी कोई गलती नहीं, आपको सीधा फंसाया गया है, सिर्फ फंसाया गया है।
है। मेरा कोई कोई गलत नहीं है, फंसाया गया है हमारे अंदर में।
अब बताइए, ऐसी लोगों पे, ऐसे लड़कियों पे, अगर लड़की के साथ कोई दिक्कत होगा ना तो पूरा महिला आयोग का टीम उसको सपोर्ट करने के लिए उतर जाएगा। लेकिन आज पुरुष प्रताड़ित हो रहा है तो इनको सपोर्ट करने के लिए ना कोई थाना पुलिस आएगा, ना कोई पुरुष आयोग सरकार ने बनाया है, ना वो इनके लिए आएगा। अब ना जाने इनका साथ कौन देगा और इनको न्याय कौन दिलाएगा। इनके छवि पे, इनके इज्जत पे जो कीचड़ उछली है उनको कौन साफ करेगा। और इन सारे चीज़ों को देखते हुए उस लड़की के ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए। हालांकि ये अभी तक कोई केस, कोई मुकदमा नहीं किए हैं, लेकिन फिर भी शर्म आती है कि उस लड़की का परिवार कैसा है और उस लड़की का संस्कार कैसा है। और इस शर्मसार कर देने वाली घटना के बारे में आप तमाम लोगों का क्या सोचना है, एक बार कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दे। जय हिंद।